जुति सचार जी बुद्ध माना जा रहा है कि सावन की तीसरी सुम्बारी के दिन बुद्ध वक्री होने जा रहे हैं किस रासी पर वक्री होंगे और इस से किन रास्यों के ऊपर सकरात्म प्रभाव पढ़ने वाला है बुद्ध जो है ग्रोहों का राजकुमार शिंग रासी पर पांच अगस्त सोमवार से उसी शिंग रासी पर वक्री होने जा रहे हैं और जब वक्री हो जाएंगे तो तीन रासी वालों के ऊपर राजकुमार की कृपा हो जाएगी राजकुमार तीन रासी वालों के उपर क्रपा वरसाएंगे बुद्ध जो है जब भी वक्री होता है तो बारह रासीयों पर उसका प्रभाव पढ़ता है लेकिन विशेश रूप से तीन रासी वालों के उपर विशेश क्रपा होने जा रही है वो तीन रासी वाले हैं मिथुन, कन्या और धनू ये तीन रासी वालों के उपर बुद्ध की विसेश कृपा होने जा रही है विसेश कृपा में क्या है बुद्ध जो है वो धन के कारक ग्रह हैं जदी आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में बढ़ोतरी होगी और वाहन स दुख, शज्जा, सुख, धन, ब्यापार, इत्यादी में बढ़ोतरी होती है। जदी पढ़ने वाले विद्यारती हैं, जदी पढ़ाई कर रहे हैं, तो बुद्ध ऐसा ग्रह है, जो की बौधिक विकास, दिमाग का विकास करने वाले ग्रह हैं, तो तीन रासी वाले की दियारती जो हैं, उनको पढ़ाई में विसेश रुची होगी और जदी एक्जाम दिये हुए हैं, परिक्षा दिये हैं, तो उसका रजल्ट भी आपका बहुत अच्छा आने वाला है।